हेलो एवरीवन, मैं shreyas badiye आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज हम Ancient History Of India से lecture number twenty fifth on Jainism study करने वाले हैं, जिसमें हम spread and architecture of Jainism study करेंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि हम अब तक Jain literature and council study कर चुके हैं, उसके साथ साथ हम सेक्ट या Schools of Jainism स्टडी कर चुके हैं, हम Doctrines of Jainism स्टडी कर चुके हैं, उसके अलावा हम Life of Mahavira भी स्टडी कर चुके हैं। तो जिन लोगों ने वो लेक्चर्स नहीं देखे प्रीवियस लेक्चर्स फ्रॉम Jainism, वो उसे देख ले ताकि ये लेक्चर आपको समझ में आ जाए। ये लास्ट लेक्चर रहेगा Jainism से, उसके बाद कल से हम अगले लेक्चर से हम मौर्यन एज को स्टार्ट करेंगे, मौर्यन पीरियड को स्टार्ट करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन में बाकी लेक्चर्स के लिंक दी हुई है Jainism के, उसे पहले देख लें। A man is seated on top of a tree in the midst of burning forest. He sees all living beings perish, but he doesn't realize that the same fate is soon to overtake him also. That man is full. Truly said. If you have any doubt, you can ask me on Instagram. This is my Instagram ID. This is my Facebook page. This is my Telegram channel and this is my YouTube channel. मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। सो, आइए हम आज का पहला टॉपिक देख लेते हैं, that is spread of Jainism. Jainism का इतना प्रसार कैसा हुआ, Jainism इतना spread कैसे हुआ, ये रीजंस हमें जानना है ताकि एग्जाम्स में अगर ऐसा क्वेश्चन आता है तो आपको लिखने में कोई भी परेशानी ना जाए। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि जो महावीर थे, आप जानते हो कि महावीर ट्वेंटी फोर्थ तीर्थकार थे Jainism के। तो महावीर जो थे उन्होंने ऑर्गेनाइज किया था एक ऑर्डर उनके फॉलोअर्स के लिए, जिसमें उन्होंने ये कहा था कि उसमें मेन और वुमेन दोनों को हमको एडमिट करना इस नए रिलीजन में। ऐसा नहीं है कि सिर्फ मेन को ज़्यादा मिलेगा, इक्वालिटी पे तो बहुत ज़्यादा ध्यान देते ही थे, ऊपर से मेन वुमेन को भी यहाँ पे एक जगह मिली थी, इसीलिए अगर देखा गया तो बहुत सारे लोग जुड़ने लगे और Jainism का spread होने लगा। अगला रीज़न ये है कि Jainism did not very clearly mark itself from Hinduism and out from Hinduism. ये ऐसा कभी नहीं हुआ कि Jainism बहुत ज़्यादा हिंदुइज्म से अलग लग रहा हो। काफ़ी सारी सिमिलरिटीज़ दिखती है Jainism और हिंदुइज्म में, कुछ कुछ चीज़ें छोड़ के, काफ़ी सारी चीज़ें छोड़ के वैसे, बट कुछ सिमिलरिटीज़ भी दिखती है, इसीलिए वो हिंदुइज्म से एकदम अलग नहीं दिखे। तो वेस्ट जो था, वेस्ट या फिर साउथ इंडिया जो था, जहाँ पे ब्राह्मणिकल ऑर्डर था, वहाँ पे लोग देख रहे थे कि ब्राह्मणिकल ऑर्डर के कारण यहाँ पे चीज़ें वीक हो गई है, तो ठीक है नया कोई रिलीजन मिल रहा हो जो लगभग हिंदुइज्म की तरह ही है, तो क्यों ना हम उस रिलीजन को अपना लें। इस तरह से लोगों को नया रिलीजन मिला जिसमें जो कमियां थी उस वक्त के रिलीजन्स की, जैसे हिंदुइज्म में जो जो गलत चीज़ें चल रही थी वो पूरी चीज़ें यहाँ ठीक हो चुकी थी इस नए रिलीजन में, इसलिए लोग इसमें जुड़ने लगे। और लोग जब जुड़ने लगे तो आप देख सकते हैं कि इसका प्रसार, इसका spread होने लगा वेस्ट और साउथ इंडिया में भी। अगर हम देखेंगे तो मौर्यन किंग, जब अगला लेक्चर हम मौर्यन डायनेस्टी पे शुरू करने वाले हैं। तो जो मौर्यन किंग थे, जो जिनका नाम था चंद्रगुप्त मौर्य, मौर्यन डायनेस्टी बनाने वाले व्यक्ति चंद्रगुप्त मौर्य ही थे, with the help of Kautilya या फिर आप जिनको चाणक्य कहते हैं, उन्हीं के मदद से ये मौर्यन एम्पायर खड़ा किया था इन्होंने, चंद्रगुप्त मौर्य ने। और चंद्रगुप्त मौर्य जो थे वो काफ़ी एक बड़े रूलर थे उस टाइम पे, और उन्होंने भी आखिरी अपने आखिरी समय में वो जैन एसेटिक बने थे, जैन संन्यासी बन गए थे। उन्होंने सब चीज़ें त्याग दी थी और वो खुद एक जैन संन्यासी बने और उन्होंने प्रमोशन शुरू कर दिया था Jainism का कर्नाटक की तरफ। इसीलिए ये जो चीज़ें आप देखोगे तो ये भी एक रीज़न बनता है कि Jainism का प्रसार होते गया, क्योंकि इतना बड़ा एक रूलर है जो यहाँ पे Jainism को अपना लेता है, अडॉप्ट कर लेता है, तो लोगों में तो वो spread होगा ही। तो ये एक और रीज़न बनता है। अगला रीज़न बनता है कि फेमाइन इन मगध, मगध में सूखा पड़ गया था, जैसे मैं ऑलरेडी आपको ये बता चुका हूँ। ये जो सूखा पड़ा था जिसके कारण Jainism साउथ इंडिया तक पहुँच गया। अगर हम देखेंगे तो मगध रीजन में जब यहाँ पे सूखा पड़ने लगा, यहाँ पे फेमाइन आने लगा, तो खाना ना मिलने के कारण लोग साउथ के तरफ बढ़ने लगे और ये जो फेमाइन था ये 12 साल तक चला। और यहाँ पे जैन जो थे, जैन लीडर जो थे जिनका नाम था भद्रबाहु, उनके लीडरशिप में पूरे लोग साउथ के तरफ जाने लगे, जिसके चलते साउथ में भी Jainism का प्रसार हो गया, साउथ में भी Jainism जो है ये spread हो गया। सो ये एक रीज़न बनता है फेमाइन जो हुआ मगध में, ये भी एक रीज़न है spread होने के पीछे। और आखिरी रीज़न ये है कि इन ओडिशा, ओडिशा की अगर हम हम बात करें तो कलिंगा करके एक जो जगह है ओडिशा में, आप जानते हो कलिंगा के बारे में, जो अशोक थे उनका आखिरी युद्ध कलिंगा का युद्ध माना जाता है। तो उसके बाद उन्होंने बुद्धिज़्म को अपनाया था और वो पीस के रास्ते पे चल निकले थे, उन्होंने वॉर और ये सब छोड़ दिया था एक तरह से। सो कलिंगा के किंग थे जिनका नाम था खारवेला। तो खारवेला जो है, जो कलिंगा के किंग है, उड़ीसा में आता है कलिंगा, उन्होंने भी Jainism को बहुत ज़्यादा यहाँ सपोर्ट दिया था। तो ये देने के कारण उनके पैट्रोनेज में भी अगर आप देखोगे तो इन्होंने भी बहुत उसको बढ़ावा दिया और इन्होंने भी spread करने में बहुत हेल्प किया। अब यहाँ पे तो रूलर ही है, वो तो ईजिली spread कर ही सकते हैं। सो इस कारण वो spread होते गए और यही कुछ कारण बनते हैं जिसके कारण Jainism ये spread हुआ, काफ़ी बड़े हद तक spread होते गया, इस पूरे कंट्री में ये spread हो गया। सो, बहुत अच्छी बात थी कि एक नया रिलीजन लोगों को मिल रहा था जिसमें काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें थी। सो, यहाँ हमारा फर्स्ट टॉपिक ख़त्म होता है जो था spread of Jainism. अब हम अगला जो देखने वाले हैं वो है Architecture. आर्किटेक्ट Architecture की अगर हम बात करें तो मैं आपको ये बता दूं कि Architecture वैसे ये पोर्शन तो आर्ट एंड कल्चर का है, बट आर्ट एंड कल्चर के ये दो जो टॉपिक है, ये Jainism और बुद्धिज़्म, ये दोनों जगह आपको कॉमन ही मिलते हैं, आर्ट एंड कल्चर हो या फिर आपका Ancient history हो। सो इसी तरह से हम यहाँ पे ही उसको स्टडी कर लेते हैं काफ़ी सारी चीज़ें। तो यहाँ मैं सबसे पहले आपको बता दूं कि jain architecture जो है ये कुछ टाइप्स में डिवाइड किया जाता है। जैसे यहाँ पे टाइप्स आपको मिलते हैं लेने, लेनी या फिर जिसको गुम्फा कहते हैं या फिर गुफाएं कहा जाता है, लेनी, Lenya या फिर गुफाएं, तो इनको इंग्लिश में Caves कहा जाता है। एक है Caves जिसमें जो Jainism है या फिर जैन मॉन्क्स है या फिर जो पहले के लोग हैं वो रहा करते थे। सो Jainism में Caves का काफ़ी सारा महत्व है।
सेकंड जो हमको Architecture देखने मिलता है, it is यानी जनरली इसको Architecture नहीं कहेंगे, थोड़ा सा अलग स्कल्पचर का पार्ट हो गया, बट इसको Architecture में हम स्टडी कर लेते हैं फिलहाल। तो Architecture में कुछ Statues जो है Jainism में जो बनाए गए हैं, या फिर कुछ Jianalaya हो गए, Jianalaya हो गए, है ना। तो जिन लोग जो है, जिन यानी आप जानते हैं कौन, जिनेंद्र या फिर आपको पता है महावीर, तो ये टेम्पल्स हो गए, उनको Jianalaya भी कहा जाता है। तो ये टेम्पल्स है जो jain architecture का पार्ट बनता है। तो ये तीन चीज़ें हमें यहाँ पे स्टडी करना है। मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें बताऊंगा और इसके आपको पिक्चर्स भी दिखाऊंगा ताकि आपको समझने के साथ साथ आपको विजुअलाइजेशन भी अच्छा हो जाए। सो आइए सबसे पहले हम देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट लेनी या फिर गुफाएं। सो हम सबसे पहले देख लेते हैं लेनी जिसको कहा जाता है या फिर जिसको Lenya कहा जाता है, गुफाएं कहा जाता है, Caves कहा जाता है। ये Architecture देख लेते हैं सबसे पहले हम Jainism का। सो सबसे पहले आपको कुछ नाम बता दूं, एलोरा Caves है, केव नंबर 35 महाराष्ट्र में। सो इस तरह से ये इतने सारे नाम है, मांगी तुंगी Caves, गजपंथ केव, उसके साथ साथ उदयगिरी खंडगिरी Caves, हाथी गुफा Caves, सित्तानवसल Caves, ये सब Caves है। तो आइए देख लेते हैं इनके पिक्चर ताकि हमको समझने में आसानी जाए। ये Caves है जिसमें ये लोग रहा करते थे, मैं मॉन्क्स रहा करते थे यहाँ पे, तो ये सब चीज़ें होगी, यहाँ प्रेयर और ये सब चलेगी। सो इस तरह की Caves है, गुफाएं हैं जो पहाड़ में बनाई जाती है, आपको पता है माउंटेन्स में। सो, सबसे पहले आप देख रहे हैं कि एलोरा, एलोरा ये महाराष्ट्र में है। महाराष्ट्र में एलोरा के, एलोरा में Caves है, कुछ जैन Caves बनी हुई है, cave number 30 and cave number 35 Maharashtra में एलोरा में। ये Jainism का एक बहुत Architecture का बहुत बड़ा एक तरह से हम देखेंगे तो एग्जाम्पल है और बहुत खूबसूरत गुफाएं बनाई हुई हैं एलोरा Caves. उसके बाद हम देखते हैं अगला, that is Mangi Tungi cave. Mangi Tungi cave जो है ये महाराष्ट्र में है। ये आपको दिख रहा है बहुत खूबसूरत, बहुत ही ब्यूटीफुल। यहाँ पे आप, यहाँ पे इनकी गुफाएं बनी हुई हैं और इसमें ये लोग रहा करते थे, सो मॉन्क्स और ये सब लोग। तो यहाँ पे गुफाएं हैं, ये मांगी तुंगी Caves है। उसके बाद अगला जो हम देखते हैं वो है गजपंथ Caves. गजपंथ केव ये भी महाराष्ट्र में है। यहाँ पे आपको कुछ गुफाएं दिखेंगी, ये गजपंथ Caves है महाराष्ट्र की। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट Architecture बनता है। उसके बाद उदयगिरी खंडगिरी Caves जो है ओडिशा की, वो देखते हैं। तो उदयगिरी खंडगिरी Caves जो है वो इस तरह की Caves बनी, इस तरह की गुफाएं बनी है, ये रॉक्स के अंदर बनाई जाती है गुफाएं, रॉक के जो माउंटेन्स होते हैं, रॉक के जो पहाड़ होते हैं उसमें। सो ये एक तरह से गुफाएं है जो आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है, जो है उदयगिरी खंडगिरी Caves इन ओडिशा। उसके बाद अगली जो केव है that is हाथी गुफा केव। हाथी गुफा केव ये ओडिशा में है। तो इस तरह से ये केव दिखती है जो हाथी गुफा केव है, ये ये बहुत खूबसूरत है जो ओडिशा में है। इसके बाद नेक्स्ट जो है वो सीता नवसल केव जो है ये तमिलनाडु की केव ये है। इसके अंदर केव बनी हुई है, ये सीता नवसल केव है जो कि तमिलनाडु में है, जो jain architecture से रिलेटेड है, तो Jainism से रिलेटेड एक और केव हमें देखने मिलती है, that is Sittanavasal cave.
सो Caves में हमने इतनी सारी चीज़ें पढ़ी है, याद रखिएगा इस पर कभी वन लाइनर आ सकता है, कभी मैच द फॉलोइंग आ सकता है, किसी भी तरह का क्वेश्चन आ सकता है। Art and art and art and culture हो या फिर आपका Ancient History of India हो, क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। सो एलोरा Caves हमने देख लिया, मांगी तुंगी केव देख लिया, गजपंत केव देख लिया, उदयगिरी खंडगिरी Caves देख ली, हाथी गुफा Caves देख लिया, सित्ता नवसल केव देख ली। तो ये सब हमने Caves अभी देख लिए। अब अगला जो Architecture का टाइप है that is statue, ये हम अभी देखने वाले हैं। सो Statues की अगर हम बात करें तो दो बहुत ही फेमस Statues है। ऐसे तो Statues काफ़ी सारे होते हैं, बट बहुत ज़्यादा फेमस जो दो Statues है वो है Jainism में गोमतेश्वर या फिर बाहुबली स्टैचू। बाहुबली यानी हमारे मूवी वाले बाहुबली नहीं है ये, तो ये बिल्कुल सोचिएगा मत कभी भी। सो गोमतेश्वर है, उन्हीं को बाहुबली भी कहा जाता है। ये इनका एक स्टैचू बनाया है, वो है श्रावण बेलगोल करके जो एक जगह है कर्नाटक में, वहाँ पे श्रावण बेलगोल करके जगह, वहाँ पे गोमतेश्वर या बाहुबली स्टैचू बनाया गया है। और सेकंड जो स्टैचू है that is statue of Ahimsa, इनका ऋषभनाथ, जो ऋषभ देव थे या ऋषभनाथ थे, आप जानते हैं वो कौन से नंबर के तीर्थकार थे, कमेंट सेक्शन में लिखिएगा ऋषभनाथ या Rishabh Dev. So statue of Ahimsa बना हुआ है ऋषभनाथ का। सो मांगी तुंगी हिल्स जो है महाराष्ट्र में, उसी में बनाया गया है। सो आइए हम ये दो Statues देख लेते हैं। तो ये है जो स्टैचू आपको दिख रहा है, ये गोमतेश्वर या फिर बाहुबली स्टैचू है, जो कि श्रावण बेलगोल करके जो जगह है कर्नाटक में, वहाँ पे देखने मिलता है आपको। सो, ऐसा ये जो गोमतेश्वर है, इनका ये इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी दे देता हूँ। गोमतेश्वर जो है वो जो ऋषभनाथ थे, जो ऋषभ देव या ऋषभनाथ है, उनके बेटे, ये है गोमतेश्वर या फिर बाहुबली। ऐसा माना जाता है कि इन्होंने बिना कुछ खाए, बिना कुछ मोशन के, यानी यानी कुछ मूवमेंट किए, इन्होंने कंप्लीटली 12 इयर्स तक स्टैंडिंग पोस्चर में, यहाँ पे जैसे आपको स्टैंडिंग पोस्चर दिख रहा है, उसमें इन्होंने मेडिटेशन किया था स्टैंडिंग पोस्चर में। इस टाइम पे इनके ऊपर प्लांट्स भी आ गए थे, यहाँ आपको दिख रहे हैं कुछ प्लांट्स आते हुए, तो ये मेडिटेशन कर रहे थे स्टैंडिंग पोस्चर में। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट एक तरह से ये जैन फिगर माने जाते हैं। तो यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट स्टैचू है that is Gommateshwara या बाहुबली स्टैचू। ये इनकी छोटी सी कहानी थी जो मैंने आपको बता दिया, आपको यहाँ पे समझ गया स्टैचू पे किस तरह से ये जो डिज़ाइंस नहीं है, ये प्लांट्स है जो ग्रो कर गए इनके बॉडी पे वाइल मेडिटेटिंग। उसके बाद जो हमें नेक्स्ट देखना है वो है स्टैचू ऑफ अहिंसा। जो स्टैचू ऑफ अहिंसा है ये ऋषभनाथ का है, जो मांगी तुंगी हिल्स में बनाया हुआ है महाराष्ट्र में। ये ये स्टैचू है स्टैचू ऑफ अहिंसा। अहिंसा का मीनिंग आप जानते हैं, अहिंसा का मीनिंग होता है कि नॉन वायलेंस, जो कि Jainism के सिद्धांतों में से एक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है अहिंसा। तो यहाँ पे एक स्टैचू बना हुआ है और ये है ऋषभनाथ का statue, statue of Ahimsa, Mangi Tungi hills Maharashtra में। ओके, सो uh, मैं आपको बता देता हूँ ये फर्स्ट तीर्थकार थे, है ना। तो मैंने आपको कमेंट सेक्शन में लिखने तो बोला ही है, बट बता देता हूँ। सो ये यहाँ पे इस तरह से आपको पता चलता है कि ये स्टैचू का बहुत बड़ा महत्व है। जो फर्स्ट टीचर या जो फर्स्ट तीर्थकार माने जाते हैं Jainism के, उनका ये स्टैचू है। सो इस तरह से हमारा दूसरा जो Architecture है that is Statues, ये भी यहाँ पे हमने देख लिया किस तरह के Statues हुआ करते थे Jainism में। अब हमें जो देखना है पार्ट वो है जियाना Jianalaya, या फिर जिसको हम कहते हैं Temple, Jain temple. So temples जो देखते हैं हम उसमें तीन इंपॉर्टेंट Temple है, that is Dilwara temple, Girnar Palitana temple जो कि गुजरात में है, दिलवारा Temple माउंट आबू राजस्थान में है, मुक्तागिरी Temple जो कि महाराष्ट्र में। सो तीन जगह के टेम्पल्स हम यहाँ पे देखते हैं। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं दिलवारा Temple. माउंट आबू में जो है, माउंट आबू यानी ये एक, अ, हिल स्टेशन है, वहाँ पे ये स्टै-, ये Temple बना गया, बहुत खूबसूरत Temple है जो कि दिलवारा Temple है राजस्थान में, ये जैन Temple है। उसके बाद जो नेक्स्ट Temple हमें देखने मिलता है वो है गिरनार पलिटाना Temple गुजरात में। बहुत खूबसूरत Temple, आप अगर देखोगे तो ये गुजरात में है, गिरनार पलिटाना करके जो जगह है वहाँ पे ये पाया जाता है ये Temple, जिसको गुज-, अ, गिरनार पलिटाना Temple कहा जाता है। उसके बाद जो अगले Temple देखे जाते हैं Jainism में वो है मुक्तागिरी Temple. ये महाराष्ट्र में है, ये भी बहुत खूबसूरत लोकेशन पे है, महाराष्ट्र में बने हुए हैं, मुक्तागिरी Temple है ये। और यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ माउंटेन्स है बहुत सारे और बहुत ब्यूटीफुली यहाँ पे अगर आप देखोगे तो, अ, यानी बहुत अच्छा नेचर, आप नेचर का एक अच्छा एग्जाम्पल आपको देखने मिलता है। पूरा ग्रीनरी है और ऊपर से यहाँ से वाटरफॉल्स भी है काफ़ी सारे, ये वाटरफॉल्स का पानी जाते हुए आपको दिख रहा है। सो यहाँ से ऊपर से वाटरफॉल भी होता है, तो बहुत खूबसूरत जगह है मुक्तागिरी Temple जो कि महाराष्ट्र में है। सो इस तरह से हमने जैन टेम्पल्स देखे जिसमें हमने मेनली दिलवारा Temple स्टडी किया, हमने गिरनार पलिटाना Temple देखा, हमने मुक्तागिरी Temple देखा। ये तीनों टेम्पल्स अच्छे से याद रखिएगा, Jainism के सबसे इंपॉर्टेंट टेम्पल्स माने जाते हैं ये तीन। सो, अब हमने यहाँ पे तीनों चीज़ें यहाँ अ-, अगर हमने कवर कर लिया, that is लेनी जिसको गुफाएं कहा जाता है, स्टैचू और Jianalaya या जिसको Temple कहा जाता है। अब हमको थोड़ी सी और कुछ चीज़ें देखनी है जो इंपॉर्टेंट है काफ़ी सारी। जो अदर, अ, Architecture में अदर चीज़ें आती है वो एक है MANASTAMBHA. MANASTAMBHA जो है ये क्या होता है ये मैं आपको बता देता हूँ। MANASTAMBHA जो है ये Temple के फ्रंट साइड में बनाया जाता है, स्तंभ यानी पिलर। सो उसके साथ साथ इसका क्या है कि इसका एक रिलीजियस इंपॉर्टेंस है। यहाँ पे ये जो पिलर है इसमें बहुत अ-, खूबसूरती से कुछ डेकोरेशंस किए जाते हैं, ऑर्नामेंटल पिलर होता है और उसके ऊपर जो स्ट्रक्चर होता है उसमें तीर्थकार की इमेज होती है ऊपर, सबसे ऊपर, है ना। तो ये चारों डायरेक्शन में होता है। आ, ये अगर आप देखोगे तो ये जो MANASTAMBHA है ये Temple के, तो इस तरह से ये एक और इम्पॉर्टेंट Architecture का ही पार्ट बनता है jain architecture में। तो आपको दिखा देता हूँ MANASTAMBHA, इस तरह के स्तंभ रहते हैं। ओके, सो यहाँ पे तीर्थकार रहेंगे, तो ये इस तरह के स्तंभ बनाए जाते हैं, बहुत ऑर्नामेंटल और बहुत खूबसूरत एक उदाहरण है, एग्जाम्पल है ये Jainism में Architecture का। तो MANASTAMBHA आपने देख लिया। उसके बाद जो अगला हम देखते हैं वो है बसदी। बसदी जो है वो जैन मोनेस्टिक जो है एस्टेब्लिशमेंट है या फिर Temple है कर्नाटक के। तो कर्नाटक के जो Temple या फिर ऐसा आप कह सकते हैं कि, अ, या फिर जैन लोगों के रहने की जगह, ये कहा जाता, जाता है जैन मोनेस्टिक यानी। सो ये कर्नाटक के जिसको BASADIS कहा जाता है, ये इस तरह से दिखते हैं BASADIS जो होते हैं। ये भी बहुत खूबसूरत, बहुत सिंपल एक स्ट्रक्चर है जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, बहुत ही अच्छे से बनाया गया है। सो इस तरह से ये बहुत इंपॉर्टेंट आर्किटेक्चर्स रहे तो हमने वो सब चीज़ें तो स्टडी कर ही ली थी, हमने अदर कुछ चीज़ें भी मैंने आपको बता दिया जिसमें MANASTAMBHA है, जिसमें BASADI है, art and art and culture के आपके जो पोर्शन है, आपका जितना सिलेबस है उसमें ये पूरा कवर किया जाता है। सो मैंने आपका साथ में ही कर दिया है। बहुत ही आ, आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये आपके एग्जाम के लिए, ये याद रखिएगा। जितने भी मैंने बुद्धिज़्म और Jainism बताया इसके ऊपर क्वेश्चन आना बहुत ज़्यादा चांस है और आते ही है। आप बिल्कुल टेंशन मत लीजिएगा, आप इनको अच्छे से बना लीजिए। इसलिए मैंने इसके वीडियोज थोड़े आराम से और थोड़ा सा अगर देखा गया तो हमने इसे थोड़ा डिटेल में लिया है ताकि क्वेश्चन आपके जो भी है उसमें कुछ आपका पार्ट मिस ना हो। सो इस तरह से हमारा Jainism का ये पोर्शन रहा जिसमें हमने spread एंड Architecture देख लिया Jainism का, और यहाँ पे हमारा Jainism जो टॉपिक था ये भी कंप्लीट हो जाता है। अब तक हमारा बुद्धिज़्म और Jainism कंप्लीट हो चुका है एंशिएंट में। अब हम कल से अगले लेक्चर से मौर्यन डायनेस्टी पे स्टडी करने वाले हैं, तो बने रहिएगा लेक्चर्स में। उसके साथ साथ अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो उन्हें लाइक ज़रूर करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें मेरे यूट्यूब चैनल को। और अपडेट्स चाहते हैं तो फॉलो और लाइक कर, कर, करिए मेरे पेजेस को जो है shreyas badiye और shreyas badiye इंटरप्रिटेशन। मेरे साथ कनेक्टेड रहना चाहते हैं या फिर मुझे मेरे बारे में और जानकारी चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं। shreyas badiye the peace lover ही मेरा इंस्टाग्राम आईडी है। shreyas badiye at the rate Gmail dot com पर आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। सो इसी तरह हम मिलते रहेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें और आपका दिन शुभ हो।